पतना सहर के राजीब नगर थाना छेतर के नेपाली नगर इस्ति चंदर बिहार कलोनी में बिती राद दो गुटों के बीच जम कर गोलिबारी हुई गोलिबारी की इस घटना में दो लोगों के घायल होने की ख़बर शामने आ रही है हला कि पलीस एक गायल की पूश्टी कर रही है गटना के बाद मौके पर डीएसपी के नेतरित में पलीस टीम पहुंची और पुड़े मामले की चानबिन में जो टीवी है कुछ दिनों पहले भी इसी इलाके में दो गुटों के बीद जमीन विवाद को लेकर फाइरिंग हुई थी जिसमें अपरादियों की बाइक पलीस ने मौके से बरामत की थी लेकिन उसके बाद पलीस भी सांथ पर गई आज एक बार फिर से यह इलाका गुलियों से थर्रा उठा फिलाल राजिमनगर में जमीन पर कबजा करने को लेकर जमीन माफिया बार बार आपस में टकरा रहे हैं उदर गुली बारी की घटनाओं से लोग आतंकीत है पिछले दिन अभी पिछे में गुली चला है हम लोग नहीं थे तब पच्छा वोग घर में था ता चला होगा अचा आप्लों को डर लगता है आप लोगो डर लगता है नहीं नहीं बूछे माम बोले नहीं अचा आवाइज ऑड़ कही काम चल रहा है आए दिन गुली चलते रहता है भू माफियों के वीच दर तो हड़को इसको आभी की सामने गोली चले गए तो कि आपको ड़न नहीं लगेगा जिसे में घटना हुआ था उसे में भर में ही थे नहीं हम ऑफिस से आये ही थे जस्ट आये थे उसका तो हम लोग सारी आठ बंद करते हैं तो वहीं गेर बंद करने आए तो देखे एक व सब्सक्राइब करें कि अभी गोली किनको लगी है किन के दो आरा चलाई गई है इसकी जनकारी नहीं है इस समय अरुजाज कर रहे हैं कई अस्वदाल को देखवाया गया है अभी जख्मी के पता नहीं चलता है कितने लोगो को लगी है तो कुछ पता चला एक बीवाद क्या पलपल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा आपने मोबाइल पाद ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिए अगर बेल आइकन को भी दबाएं